हर खबर पर होगी आपकी पकड़। डाउनलोड कीजिए ABPLIVE app.
Delhi के इंद्रप्रस्थ बस डिपो में इस वक्त हम मौजूद हैं, जहां पर रात को कुछ इस तरह से आप देखेंगे बसों को डिसइंफेक्ट करने का, सैनिटाइज करने का काम फिलहाल चल रहा है। करीबन 100 से ज्यादा बसेस जो हैं वो इंद्रप्रस्थ बस डिपो में मौजूद हैं और रात को जो बसेस है अपना रूट खत्म करने के बाद जब यहाँ पर आकर लगती हैं तो सबसे पहले इन बसेस को सैनिटाइज किया जाता है, क्योंकि Coronavirus का जो असर है वो लगातार Delhi में अलग अलग मामलों के जरिए देखा गया है। कई Delhi में मामले जो हैं वो हाल ही के दिनों में बढ़े हैं, पूरे देश में मामले बढ़े हैं, विश्व में बढ़ने के बाद लिहाजा प्रिकॉशनरी मेजर के तौर पर आप तस्वीरों में देखिए सैनिटाइज करने का काम बस को चल रहा है। एक कर्मचारी आपको दिखाई देंगे जिन्होंने अपना मुंह कवर किया हुआ है, एक सूट पहना हुआ है और पीछे आप देखेंगे उनके एक एंटीसेप्टिक टैंक टंगी हुई है जिसके जरिए एक जो नोजल है वो कनेक्टेड है और एक शावर नुमा चीज लगातार स्प्रिंकल कर रही है बसेस के अलग अलग कोनों में, चाहे वो फिर हैंडल्स हो या फिर वो सीट्स हो या फिर वो लाइट्स हो या फिर जो जहां पर लोग खड़े होते हैं वो जब भीड़ ज्यादा होती है तो ऐसे में पिलर्स का इस्तेमाल करते हैं, बैलेंस करने के लिए हैंडल्स का इस्तेमाल करते हैं। जो लाइट्स हैं उनको भी साफ किया जा रहा है। अलग अलग जो सीट के कोने हैं, जो पीछे की भी सीट्स हैं अक्सर सफाई से छूट जाती हैं, तो देखेंगे लास्ट सीट है उस पर भी कर्मचारी पहुंचे हुए हैं और शीशों को भी साफ किया जा रहा है। हर एक सीट पर ध्यान दिया जा रहा है और क्योंकि जो ये सफाई है कर्मचारी के लिए घातक हो सकती है, असुरक्षित हो सकती है, इसलिए पूरी तरह से कर्मचारी को कवर किया गया है एक बॉडी सूट के जरिए। उनका मुंह कवर्ड है, उनके सर से लेकर पांव जो है पूरी तरह से कवर्ड है और सैनिटाइजेशन का काम जो कर्मचारी हैं वो हर रोज रात को जब बसेस यहाँ आ जाती हैं तो सुबह को निकलने के लिए बसेस को इस तरह से तैयार कर दिया जाता है, जैसे कि जब आम लोग इस बस में चढ़ें और पहुंचें तो उनके लिए बस बेहद सुरक्षित हो, यहाँ पर कोई जर्म्स ना रहें और संक्रमण का खतरा किसी तरह से टाला जा सके। आइए कर्मचारी से बात भी करते हैं। भैया आपका नाम क्या है?
मेरा नाम है आकाश कुमार।
जी आकाश, तो कितने घंटे आप सैनिटाइजेशन का काम कर रहे हैं, कितनी बसेस को साफ कर रहे हैं,
मैम लगभग यहाँ 100 बसें हैं, तो हर बस को सैनिटाइज़ करना पड़ता है और जितनी बस डिपो में लगती है हमें डेली करना पड़ता है काम।
कितने बजे से सैनिटाइजेशन करना आप शुरू करते हैं?
मैम तकरीबन 10:30 के आसपास से।
जी, और कितने बजे तक करते हैं?
मैम ये सुबह तक होता है प्रोसेस।
सुबह तक चलता है ये सैनिटाइजेशन का काम। कितने दिनों से हो रही है सैनिटाइज बस?
मैम जब से ये बसें लगी हैं तब से ही हो रहा है, जब से Coronavirus आया है तब से ही ज़्यादा वो हो रहा है इसमें।
हाँ, आप अपने जो कॉस्ट्यूम है, क्या कुछ आपने पहना हुआ है, कौन सा मास्क है, इस बारे में जानकारी दे सकते हैं? जो फ्यूल टैंक है, जो आपके पास एंटीसेप्टिक टैंक है, उसमें क्या कुछ है, बता सकते हैं?
मैम इसमें तो मैं नहीं बता सकता हूँ।
जी, तो देखेंगे ये जो नोज़ल है इसके ज़रिए अलग अलग कोनों पर पहुंचा गया और डिसइंफेक्ट करने की कोशिश की गई है, सैनिटाइज करने की कोशिश की गई है। तो जब आप सफाई करने जाते हैं, कौन कौन सी चीज़ों का ज़्यादा ध्यान रखते हैं सैनिटाइज करते वक्त?
मैम जो लोग ज़्यादा छूते हैं चीज़ें, ऐसे आजकल ये छुआ छूत से ज़्यादा हो रहा है कि लोगों के छूने से, तो सैनिटाइज़ करना, जैसे पोल है इसको सैनिटाइज़ कर देना, सीट को सैनिटाइज़ करना, और जो भी चीज़ें हैं बसों में जो लोग पकड़ते हैं उन चीज़ को ज़्यादा ध्यान देना उन चीज़ों को।
जी, तो जहाँ पर लोगों के हाथ ज़्यादा जाते हैं, चाहे वो हैंडल्स हो या फिर सीट हो, तो उन जगहों पर ज़्यादा ध्यान दिया जाता है। देखेंगे यहाँ पर जो ड्राइवर की सीट है उसको भी सैनिटाइज किया गया है, स्टीयरिंग व्हील है वहाँ पर भी जो सैनिटाइज़र है, और आपको लगातार देखेंगे आप तस्वीरों में सैनिटाइज्ड बस फिलहाल नज़र आएगी। और कुछ इसी तरह से इंद्रप्रस्थ डिपो में मौजूद 100 से ज़्यादा बसेस को डिसइंफेक्ट करने का काम हर रोज़ Coronavirus के चलते चल रहा है। यहाँ पर हमारे साथ जो हमें जानकारी दे रहे हैं शख्स, वो भी मौजूद हैं, आइए उनसे भी बात करते हैं। देखिए आप फिलहाल हम आपको तस्वीरों में बस ही दिखा रहे हैं। बस के दूसरी बस में अब ये शख्स पहुंच गए हैं, जो कर्मचारी हैं वो अब दूसरी बस में डिसइंफेक्ट करने का काम शुरू कर चुके हैं और जिम्मेदारी उनको इस बात की मिली है कि सभी बसेस को एक एक करके उनको डिसइंफेक्ट करना है। 100 से ज़्यादा बसेस हैं, कतार से लगी हुई हैं और ये लंबी कतार आप बस डिपो में देख सकते हैं। इंद्रप्रस्थ बस डिपो की तस्वीरें हम दिखा रहे हैं। तो यानी सुबह को जब ये बसेस आम लोगों के बीच पहुंचेंगी, जब आम लोग जो इसमें सफ़र करेंगे, तो उनके लिए इन बसेस को जर्म्स फ्री किया जा रहा है, डिसइंफेक्ट किया जा रहा है और किसी भी खतरे से लोग बच पाएं इस बात को सुनिश्चित भी किया जा रहा है। यहाँ पर मौजूद शख्स जो हैं, सर आप ये सारी जिम्मेदारी देख रहे हैं, आपके अंडर में काम हो रहा है।
जी मैम।
सबसे पहले आपका नाम?
राजुद्दीन नाम है जी।
जी राजुद्दीन जी, एग्जैक्टली यहाँ पर कितनी बसेस आती हैं, कितने बजे से काम शुरू होता है?
मैम एग्जैक्टली यहाँ पे 8:30 बजे के आसपास बसें आनी स्टार्ट हो जाती हैं, जो पब्लिक की सेवा ख़त्म करके वापस आती हैं, और रात को 12 बजे तक ये गाड़ियाँ आ जाती हैं डिपो के अंदर, जो 100 के लगभग हैं।
और ये काम हमारा सुबह 8:30 बजे तक चलता है। जैसे कि पब्लिक की सेवा के लिए लास्ट बस 8:55 पर निकलती है, तो हम वहाँ पे सब गाड़ियों को एकदम क्लीन करके भेजते हैं ताकि किसी को कोई प्रॉब्लम ना हो।
आपके कितने कर्मचारी हैं जो डिसइंफेक्ट करने का काम फिलहाल कर रहे हैं?
कम से कम 5 कारीगर हमने लगा रखे हैं जो इस काम में लगे हुए हैं, जो सिर्फ यही Coronavirus को जो ख़त्म करने की जो भी प्रक्रिया है उसमें हम योगदान जो हमसे हो सकता है वो हम कर रहे हैं।
जो एंटीसेप्टिक टैंक है वो क्या आपको सरकार की तरफ से प्रोवाइडेड है या आप लोगों ने खुद उस टैंक में जो मिश्रण है, सैनिटाइज़र है, वो खुद मिलाया है? क्योंकि वो बेहद ज़रूरी है, वो अगर सही मात्रा में होगा तभी डिसइंफेक्शन का काम जो है वो सार्थक होगा। तो इस बारे में भी कुछ जानकारी दी।
जी, इसमें मैं ये कहना चाहूँगा कि ये जो हमारे जो गवर्नमेंट के जो उन्होंने हमारे को एक केमिकल टाइप में दिया है, जो इससे जो वायरस हुआ है इसको फैलने के रोकने के लिए
सरकार के द्वारा दिया गया है।
जी सरकार की तरफ से दिया गया है कि हम अपने ये चीज़ इसमें यूज़ करनी है ताकि किसी को कोई तरह की वायरस ना फैले। तो ये गवर्नमेंट का एक केमिकल है जो उन्होंने हमें दिया हुआ है, जिसे हम यूज़ कर रहे हैं।
इससे पहले क्या बसेस की कभी सफाई या सैनिटाइजेशन क्या कभी हुआ था Coronavirus जब नहीं था तब?
नहीं, ये नहीं था, सिर्फ इतना था कि फिनाइल वगैरह यूज होती थी फर्श में पोछा लगाते टाइम।
वो कितने टाइम में यूज होता था?
वो जब ये Coronavirus का नाम और निशान नहीं था तो हम वो यूज़ करते थे।
मतलब कितने अंतराल में यूज करते थे?
कम से कम ये तो डिपो अभी नया ही बना है, अभी मतलब 7-8 तारीख को ओपनिंग हुई थी इसकी, 7-8 मार्च को। तो उससे पहले तो हम मतलब जैसे भी था, ये इसका तो नाम ही नहीं था Coronavirus का, ये तो अभी लेटेस्ट आया है। तो अब इस कंट्रोल अभी हम अगर हमारा इंडिया कर लेगा तो कर लेगा, नहीं तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी।
अच्छा, कितनी बार अब जो है सैनिटाइजेशन हो रहा है बसेस में?
जी, एक बस के अंदर 2 बार होता है, एक जब बसें आ जाती हैं तब, और एक जब बसें आउटिंग होती है उस टाइम पे सुबह 4:17 से जब आउटिंग शुरू होती है तब से ये सैनिटाइजिंग स्टार्ट हो जाता है।
और जो डिपो में बाकी वाहन है जो आ रहे हैं वो भी बसेस को सैनिटाइज होने के बाद भी डिसइंफेक्ट कर सकते हैं, तो ऐसे वाहनों पर क्या रेगुलेशन है, क्या उन्हें रोक दिया जाता है या उन्हें भी सैनिटाइज किया जाता है डिपो में आने से पहले?
जैसे डिपो के अंदर जो बसें आती रहेंगी अपनी ड्यूटी ख़त्म करके, पब्लिक की सेवा ख़त्म करके, उसमें हम तुरंत ये काम शुरू करवा देते हैं। फिर
नहीं सर, मैं ये पूछ रही हूँ, जैसे ये बस सैनिटाइज हो गई है, अब जैसे ये शख्स जो है बाइक लेकर आए हैं, सैनिटाइज्ड बस के सामने जब ऐसी बाइक बाहर से आती है तो ये डिसइंफेक्टेड नहीं है, इसमें वायरस हो सकता है, तो क्या ऐसे वाहनों पर भी लगाम लगाते हैं आप लोग या फिर इन पर सैनिटाइज करते हैं?
इनको एक्चुअली में ना गार्ड साहब को निर्देश दे रखा है कि सारे के सारे जितने भी ड्राइवर आते हैं वो अपनी गाड़ियां बाहर पार्क करेंगे, कोई भी गाड़ी अंदर नहीं आएगी डिपो में।
तो ये अभी शायद यहीं है, आज गए नहीं थे ये, तो इसलिए आ गए हैं, अंदर का स्टाफ ही है।
ठीक है, तो देखिए तस्वीरों में 100 से ज़्यादा बसेज हैं। Indraprastha bus depot की तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं और 5 कर्मचारी जो हैं वो लगातार इन 100 बसेस को डिसइंफेक्ट करने का काम कर रहे हैं। रात को ये काम किया जाता है और सुबह को जो बसेस हैं वो तैयार कर दी जाती हैं यात्रियों के लिए, आम लोगों के लिए। और इसके बाद जब ये बसेस निकलती हैं और लोगों को कैरी करती हैं, यात्रियों को कैरी करती हैं, उसके बाद आखिर में भी इन बसेस को सैनिटाइज किया जाता है, जिससे कि कोई भी जो कीटनाशक हैं या फिर जो संक्रमण है उसको रोका जा सके। कैमरा पर्सन आशीष सक्सेना के साथ Ajatika Singh, ABP news, Delhi.
ABP news आपको रखे आगे।
न्यूज चैनल इतिहास की सबसे बड़ी सीरीज।
प्रधानमंत्री सीरीज 2, शनिवार रात 10 बजे।